कि एसालेक्टीस कहना चाहूंगे कि प्लीज जज मत करिएगा मुझे से ज्यादा क्यामरे से बात करना भी नहीं आता है यतना रूंबा और बताना भी नहीं नहीं आहिए किस तौर्छा से बता हमारे साथ मौझूद हैं इनका नाम इबरहीम कादरी बहुत ही पॉपूलर है यूट्यूब पे और हर सोशल मीडिया प्लेटफोर्म पे आपको देखने को ये मिल जाएंगी माशालला बेहन अपनी स्टोरी आपको अभी बताएंगी किस तरह से अल्ला की महबत इनके दिल में जागी अल्ला का खोफ इनके दिल में जागा इस से पहले मैं आपको इनकी थोड़ी सी बात बताता चलूं इनकी जो कहानी शुरू होती है सन 2020 में जब कोविड आया था कोरोना आया था जब लोगों ने अपना मास्क लगाना स्टार्ट किया था सबी लोगों ने चाहे वो म पहर मुस्लिम हो किसी भी धरम के लोगों और वह भी मूँ डख रही थी मर्द भी मूँ ढख रहे थैं मर्द मास्क लगा रहे थे वाहन से इनकी इस्टोरी स्टार्ट होती है अल्ला का खौफ ल्ला की महबद जो भी आप कह सकते हैं स्टार्ट होता है और आगे की ये बात बताएंगे आपको सब अपनी जुबानी चलिए जानते हैं इनी की जुबानी इनकी जिन्दगी की पूरी कहानी हिजाब डाला स्टार्ट किया था आज से दो साल पहले जब कोविड आया था पहली बार जो लोग मुझे पहले से फॉलो करते वो जानते मैं हमेशा रमजान में अपने हैट को कवर करती थी और रमजान भर करती थी हमेशा पूरा प्रॉपर और जब जैसे चान दिखता था इद आने लगती थी ना तो मैं हमेशा हिजाब हटा के बिल्कुल बालवाल खोल के मार्केट शॉपिंग पर जाती थी उस वक्त एक बार दिल में ऐसा होता था कि पूरे रमजान भर क्यों किया है और फिर अब क्यों हटा रही हूं लेकिन होता ना तब तक आपको समझ में नहीं आती है अच्छा में चीज और बताओं मैं स्कूल टाइम पर कॉलेश टाइम पर भी अपना हैट कवर रखती थी इससे और जादा मेरा वजन था तो मैं सर पे दुपट्टा ओरती थी बहुत जादा फैट तो उस वक्त क्या होता था लोग मुझे ना मेरे बरावर के लोग बहुत बार मार्केट में आंटी आंटी कहने लगे थे आंटी कहना कोई बुरी बात नहीं लेकिन उस वक्त इतनी समझ नहीं थी अभी अब सब ऑ लेकिन उसे कोई फरक नहीं पड़ता तो उस वक्त करती थी फिर हटा दे थी फिर जब कोविड आया तब ऐसा जादा मुझे मतलब डिप्रेशन डिप्रेशन नहीं कहेंगे इतना सदा डर मेरे अंदर बैठ कि बहुत से लोगों को हुआ होगा कि अब क्या होगा अब तो प इने का पीड़ ऐसा आया था कि मैंने सब को छोड़ दिया था नहीं मने को इंस्टाग्राम के को लाबरेशन वसे तो वैसे भी नहीं आ रहे थे लेकिन और भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा था ना तयार होना ना कुछ करना बस इबादत करते ना सर पर टुपटा रखना ऐसे मैंने शुरू कि अल्ला से दुआ करी कैसे कैसे वो फेज निकला अल्हम्दुरिल्ला घर पे किसी को इतना तुदा फैक नहीं हुआ तो जब कीसे नॉर्मल होने लगी तो फिर मैंने उस दिन से सोच दिया था कि जब मैं अतनी परिशानी में इस तरह से खुद को रख अल्ला से दुआ कर रही हूं अपने आपको जिस तरीके से मैं रख के लाई हूं अल्ला ने मुझे बचाया से से रखा हर चीज करी उस वक्त तो जब चीज़े अच्छी हो जाएंगी तो तब क्यों मैं अपने आपको बदलू मैं जैसी हूं मैं वैसी रहती हूं तो और उस करते हैं अपने पुरे वक्त में आद करते हैं अच्छाई में भूल जाते हैं तो मैंने अभी जब ऐसा चल रहा है तो अब हमेशा मैं अपना हैट को कवर रखोंगी अच्छा जब दिसीजिन लेना बहुत दा मुश्किल नहीं था कि करती रहती थी लेकर एक बार जरूर सोच करना पड़ता है से मैं कोशिश करती हो कि बैग पीछे से थोड़ा लंबा रहे आगे से थोड़ा फ्रेंट कवर रहे तभी हिजाब का मतलब है कभी-कभी नहीं भी हो पाता क्योंकि फोटो शूट करते हैं कभी-कभी ब्रैंड कैसे कपड़े आते और उनको इतने पैसे दि करना बस थोड़ा से मुश्किल इसलिए मुश्किल नहीं था यह था कि अगर शुरू किया ना तो फिर इससे कंटिन्यू करूं क्योंकि क्या होता है कि फिर मुझे उस तरह नहीं बना था कि बहुत से लोग होते ना पहले हिजाब डालेंगे फिर घर में शादी आगे यह फ अगर करो तो इसी रिस्पेक्ट करो और प्रपर करो वरना आगे करो जो आपका मना है तब साथ करना तो बस यही तरहाएं मैं अपने घर पर सबसे क्या सवान होता है क्या घर वालों ने फोर्स किया भिल्कुल नहीं कि आप देखते और इजा को सारा को भावी को बाकी प्रॉब्लम आई फेस मतलब कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी कुछ ऐसा हुआ कि काम में कुछ दखल आया तो नहीं बिल्कुल भी दखल नहीं आया बहुत ज़्यादा अजादी है यहां पर हम आसानी से डाल सकते हैं बड़े-बड़े ब्रैंड के साथ मैं कुलाइबरेशन करती हूं और अल्हद्धिल्ला कभी किसी ने यह नहीं कहा कि नहीं आपको इस तरह सही ड्रैस अप करना है हाँ शायद कभी-कभी इंस्टाग्राम पर ऐसा होता है कि कुछ ब्रैंड देखते हैं कि अच्छा सवा से कराते हैं तो बहुत ददा फायदा होता है तो वह करा तो लेते हैं लेकिन जो फोटो में पोस्ट कर रही होती है उसको रिपोस्ट नहीं करते हैं क्यों उनका पेज खराब हो जाएगा वहां पर लोग धोड़ा सा जो मॉडर टाइप फोटो मेरा कूँ डिसीजन बॉत भूप और करना चाहते या फिर बार कि अब चाहिए जब सिर्द फैसध की फैस्ट गैदे जो लोग करतें आभी मैं जजनी करती यह मेरा माना है कि हिजाब ने आपको मुझे कोई फैशन आइकन नी बनना था कि मैं हिजाबी फैशन इंफ्लूएंसर वनू मतलब यह सफिक मीरा है अल्ला ने कहा है सर पे दूपटा रखो इस तरह रखो तो बस रखना है इसके लिए मुझे इस वे में फेमस नहीं होना था कि मैं इस जगा जाके खुद को फेमस क आज की लड़की चाहते हैं कि आप हिजाब पहन के किस तरह फैशन कर सकते हो अचा हिजाब पहन के फैशन ही हो सकता है मेरे हिसाब से क्योंकि बहुत बार अगर आपको टाइट यह तरह के कपड़े पहनने पढ़ गए आपको जीन्स या मतलब ऊपर वाला टॉप पहन ना आज कर आप देखते हैं बहुत जादा ही सब चीजे चल रही है वह मेरे साब से मुझे लगा अगर मैं करूंगी तो ऐसा नहीं हो कि मुझे देखके अगर बाकी लोगों ने भी करना शुरू कर दिया एक में भी कर दिया तो जो दस लोग भी करेंगे तो उनको गुनानी जब आप चीजे लगती हो कि अच्छी लगती हो तो कभी एसा लगता है लेकिन कभी बाहिते हैं दो पहले हिजाब करेंगे फिर थोड़े फेवनस हो जाएंगे उसके बाद जब कुई अच्छा सा कोलाबरेशन आएगा वटो शूट आएगा तो बाल खोल लेंगे तो मैंन मैं ऐसा नहीं किया मुझे बहुत बार ऐसी अपरचिनिटी आई लेकर मैं सुचे नहीं मुझे ऐसा नहीं करना है कोई चीज काम आता है नहीं आता कोई बात नहीं कहीं आगे नहीं जाना है ऐसी रहना है अल्ला को देना होगा तो वो जरूर देगा और वो देता भी है जो अपने हिसाब से आपकी नियात आपकी जमीर जो आपको कहती है वो करो बस यह थी फ्रेंट्स मेली स्टोरी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी उमीद करते हो कि आपको अच्छा लगा होगा और बस इतना ही कहूंगी कि हर चीज जो भी करो आप अल्ला के लिए करो कुछ यह पाइना थेख से उसे ना हो कपिझे जो पएन पर लेखिए तो बहुत गलत है और नहीं हो नहीं होना चाहे हर एक की अपनी चोइस है अच्छ नहीं कि बता रहे थी कि और हिज़ाब डालना क्यो तो माशालला बहन की वीडियो बहुत अच्छी लगी बहुत ही जबर्दस वीडियो थी सुनकर देखकर काफी अच्छा लगा आपको भी अच्छा लगा होगा आपकी क्या राया कमेंट में जरूर बता सकते हैं और देखिए चाहें मुसल्मान हो या गैर मुसलिम हो जब एक बार अल्ला का महबत आप दिल में कहले जी या खोफ कहले जी जब जाता है तो फिर वो बंदा अपने आप से काम को जो बुरे काम होते हैं उन्हें छोड़ देता है और जो अच्छे काम होते हैं उनको पकड़ लेता है तो देखा आपने इतनी पॉपुलर मशूर होने के बाद भी इन्होंने किस तरह से अल्ला की रसी को पकड़ लिया अपने सर को कवर करना स्टार्ट कर दिया तो काफी और भी इनके अंदर चेंजेज आयोंगे एक दुपटा ही नहीं काफी सारे चेंजेज इसके अंदर आयोंगे ये पहले से ही मुस्लिम है इमान वाली है माशालला कोई गेर मुस्लिम नहीं है ये मुस्लिम है लेकिन मुस्लिम होने के बावाजूद इन्होंने जो है मतलब दुबटा वगएरा ये सर पर नहीं रखा करती थी तो 2020 के बाद इनकी जिंदगी पूरी तरह से बतल गई तो उम्हेद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी वीडियो पसंदाई हो तो चैनल को लाइक जरूर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ तक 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 यहां लिए खुझा हुआ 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 है